नमस्ते दोस्तों मेरे यूटीब चैनल में आप सभी का सवाथ गया है अब देख सकते हैं हमने आप लिए मैदा उस पे डाला थोड़ा सा नमाग इस पे डाला थोड़ा बेकिंग सौड़ा पाउडर यहां पे लेते हम सौड़ा सा पानी यहां पे हम इसको अच्छे से गूत करेंगे आप इसमें दही भी आड़ कर सकते हैं ताकि वह अच्छे से खमीरा हो जाए आटा हमारा पानी इसमें हल्का हल्का यह आड़ करें मना यह जादा ही घीला हो जाएगा यह देखिए हमने आप लगा दिया है मैदे का डो इसके ओपर डाल देते हम छोड़ा सा ऑईल आप इसमें गी भी आड़ कर सकते हैं मैंने रिपाई ही आड़ किया है यह हमारा डो हो गया है बनके रेड़ी यह देखिए यह देखिए आप अब हम इसको रख जाते हैं यहां पर ढ़के जो कि हम इसे 10-15 मिनट तक रखेंगे थोड़ा सा ऑईल छोड़के मतलब आप गी भी आड़ करके रख सकते हैं ति इसको हम ढ़के रख जाते है थोड़ा सा दस-15 मिनट तक रखेंगे यह देखिए यह पर ज़ला दिया हमने ग्यास इसके पर रखी हमने कड़ आप बड़ी गड़ाई लीजिए मैंने छोटी कड़ाई ली क्योंकि मेरे को छोटा सा ही बनाना था आप बड़ी कड़ाई लेना इसके हम ऑईल अट कर देते हैं ओल भी जादा ही डालना यह देख सकते हैं हमारा डू किता सॉफ्ट हो रहा है एक दम यहां पर हम इसको बेल देते हैं आप जिता बड़ा साइट कर सकते हैं मैंने इसका साइट छोटा ही है क्योंकि मेरे पास छोटे केड़ आई थी यह किसी कस्टुमर की दिमांड थी इसलिए मैंने सर्फ एक ही बना हमने ओल चेक कर लिए देखिए हमारा और हो चुक है गरम इसके बाद हम डाल देते हैं इसे बटूरा आज यार मेरा कैमरा स्वाइब सेट में इसलिए आपको थोड़ा फिक से नहीं दिख रहो होगा यह देखिए आप जितनी देर इसको खमीरा निकल रहेंगे उतना जादा आपका भटूरा अच्छा निकलेगा पर यह बहुत ही जादा टेस्ती था अच्छा भी हो रहा था मैंने खुट ट्राइब किया है तो आप भी घर में ट्राइब कर सकते हैं और अगर आप लोग को मेरी रेसिपी पसंद आदे तो प्लीज चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए